Hi good evening friends. तो चलिए हम सबसे पहले यहाँ कैश का डेटा देख ले। तो अगर यहाँ हम F I S D I S का डेटा देखें कैश का, तो जो एफ I S है नेट बायर है, लगभग उन्होंने 350 करोड़ के आसपास कैश में बाइंग किया है। वहीं डी I S की बात करें तो लगभग 250 करोड़ के आसपास इन्होंने कैश में सेलिंग किया है। तो नंबर 1000 करोड़ से कम है, तो हम इस नंबर को ज़्यादा वेटेज नहीं देते, बट स्टिल ये एक न्यूट्रल सेंटीमेंट की तरफ इशारा कर रहा है। अगर हम बात करें डेरिवेटिव के डेटा की, तो डेरिवेटिव में आपको देखिएगा जो क्लाइंट है वो आज अपने लॉन्ग के पोजीशन को क्लोज करते हुए देखे लगभग साढ़े ग्यारह हज़ार लॉन्ग अनवाइंडिंग की है। वहीं सामने में इन्होंने साढ़े चार हज़ार के आसपास शॉर्ट पोजीशन क्रिएट किया। एफ I S ने यहाँ पे अपने शॉर्ट को कॉन्ट्रैक्ट किया सत्रह हज़ार के आसपास, अट्ठारह हज़ार के आसपास शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट क्लोज किया, प्लस लगभग छः साढ़े छः हज़ार के आसपास इन्होंने लॉन्ग कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे क्रिएट किया। अगर हम बात करें यहाँ पे प्रॉप डेस्क की, तो इन्होंने भी अपने लॉन्ग पोजीशन को क्लोज किया चार हज़ार के आसपास, प्लस इन्होंने चार हज़ार के आसपास शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट भी क्रिएट किया। तो ओवरऑल अगर हम डेटा का कंक्लूजन निकालें यहाँ फ्यूचर के डेटा का, तो आप देखेंगे जो ओपन इंटरेस्ट है वो डिक्रीज हुआ, लगभग नौ हज़ार के आसपास पोजीशन क्लोज की गई, तो ओपन इंटरेस्ट डिक्रीज हुआ, जो प्राइस है वो ऊपर को गया, तो एक शॉर्ट कवरिंग की तरफ इशारा कर रहा है कि मार्केट में जो रैली थी वो एक शॉर्ट कवरिंग के द्वारा लाई गई थी। अगर हम यहाँ पे ऑप्शन के डेटा की बात करें तो कल के लिए आपको दिखेगा जो क्लाइंट है वो बेरिश पोजीशन कैरी कर रहे हैं और यहाँ पे जो एफ आईज है और प्रॉप डेस्क है वो कल के लिए लॉन्ग पोजीशन कैरी कर रहे हैं। तो इन्हें ऐसा लगता है मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो स्ट्रॉन्ग रहने के चांसेस है। तो अगर हम ओवरऑल डेटा पॉइंट का कंक्लूजन निकालें तो कैश का डेटा हमें एक न्यूट्रल सेंटीमेंट शो कर रहा है यहाँ पे, क्योंकि कोई खास यहाँ पे एक्टिविटी नहीं की गई, काफ़ी छोटे अमाउंट में बाइंग और सेलिंग की गई, तो हम इसे न्यूट्रल लेके चलेंगे। फ्यूचर में शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे क्लोज की गई तो शॉर्ट कवरिंग की तरफ इशारा कर रहा है। तो फ्यूचर का जो डेटा वो हमें एक स्ट्रेंथ की तरफ इशारा कर रहा है और ऑप्शन का भी डेटा हमें एक स्ट्रेंथ की तरफ इशारा कर रहा है। तो ओवरऑल अगर हम डेटा पॉइंट की बात करें तो डेटा पॉइंट हमें एक स्ट्रेंथ के की तरफ इशारा कर रहा है कि जो मार्केट में आज जो मूव थी वो एक शॉर्ट कवरिंग के द्वारा लाई गई, तो एक स्ट्रेंथ का यहाँ पे हमें सेंटीमेंट दिख रहा है। तो अकॉर्डिंग टू डेटा पॉइंट जो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन है, it means कि वेंसडे कल मार्केट का सेंटीमेंट स्ट्रॉन्ग रहने के चांसेस है according to data points. But हम कोई भी ट्रेड सिर्फ डेटा पॉइंट्स के बिहाफ पे नहीं लेते, हम प्राइस एक्शन को यहाँ पे ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। तो अगर हम प्राइस एक्शन की बात करें तो प्राइस एक्शन में आपको क्लियरली दिखेगा, हमने कल डिस्कस किया था कि NIFTY अगर मान लीजिए इस लो के इधर कहीं फ्लैट खुलता है या इस रेंज में कहीं खुल के अगर ब्रेकडाउन देता है तो हम शॉर्ट करेंगे, स्विंग के ऊपर का स्टॉप लॉस रख के वन इस टू टू के लिए हम प्लान करेंगे। बट ऐसा नहीं हुआ, NIFTY गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद फिर आप देख सकते हैं कि एक वॉलेटिलिटी देखने को मिला। हमने ये भी डिसाइड किया था कि अगर NIFTY गैप अप खुलता है तो हम कोई भी ट्रेड नहीं लेंगे, रीजन बीइंग ये एक रेजिस्टेंस का काम करेगा और नीचे में ये सपोर्ट का काम करेगा, तो यहाँ पे एक वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिलेगी। तो सबसे बेस्ट ये होगा कि हम नीचे का पुट शॉर्ट कर सकते हैं और ऊपर का कॉल शॉर्ट कर सकते हैं और मार्केट यहीं कहीं बीच में रहेगी, हॉवर करते रहेगी। तो बिल्कुल वैसा ही हुआ, मार्केट एक वॉलेटिलिटी में रही, बट जो वॉलेटिलिटी है ये एक इंडिकेशन दे रहा है कि जो सेंटीमेंट है वो थोड़ा स्ट्रांग होने के चांसेस है। तो कल के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा, चलिए हम वो देख ले। तो अगर हम यहाँ NIFTY में देखें तो आपको एक ट्रेंड लाइन आता हुआ दिखेगा। इस ट्रेंड लाइन को NIFTY फॉलो कर रहा है कंटिन्यूसली, आप देखेंगे यहाँ से बार बार बाउंस कर रहा है ट्रेंड लाइन से। तो कल अगर ये ट्रेंड लाइन को अगर फ्लैट खुलने के बाद इसको ब्रेक करता है तो हम इमीडिएट शॉर्ट नहीं करेंगे, हम वेट करेंगे। ये ब्रेक करने के बाद अगर मान लीजिए ऊपर इसको रीटेस्ट करता है और यहाँ पे एक 15 मिनट का नेगेटिव कैंडल बनाता है तो फिर हम कैंडल के ऊपर का स्टॉप लॉस रख के वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे, क्योंकि NIFTY को अगर वापस से बेरिश होना है तो इसको 17,600 के नीचे क्लोज करना पड़ेगा। मतलब अगर 17,610 या 17,600 के नीचे NIFTY क्लोजिंग देना स्टार्ट करता है तो फिर हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। एल्स NIFTY फिर ऊपर का मोमेंटम स्टार्ट कर देगा अगर इसके नीचे का क्लोजिंग नहीं आता है तो। तो मेक श्योर कि हम तभी शॉर्ट करेंगे जब ये वापस इस लेवल को रीटेस्ट करके एक हमें नेगेटिव सिनेरियो देखने को मिले तब, क्योंकि यहाँ पे आपको एक डबल टॉप का फॉर्मेशन भी दिखेगा और हम फिर यहाँ पे शॉर्ट करेंगे जब एक नेगेटिव कैंडल हमें थोड़ा कॉन्फर्मेशन मिलेगा तो। और जब हम शॉर्ट का ट्रेड इनिशिएट करेंगे मेक श्योर कि हम 25% पे करेंगे, हम मैसिव क्वांटिटी नहीं यहाँ पे करेंगे, अपने क्वांटिटी को रिड्यूस कर लेंगे, क्योंकि मार्केट का जो नेचर है फिलहाल अभी बुलिश थोड़ा लग रहा है कि थोड़ा और यहाँ पे मार्केट अपसाइड जा सकता है, तो इस वजह से हम थोड़ा कंजर्वेटिव होकर चलेंगे। आ, अगर मान लीजिए NIFTY यहाँ से ऊपर निकलता फ्लैट खुल के, तो हम लॉन्ग के साइड का ट्रेड नहीं इनिशिएट करेंगे, क्योंकि ऊपर में अगर मैं यहाँ पे डेली चार्ट में NIFTY को देखूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे NIFTY का जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है। अगर लॉन्ग के साइड का ट्रेड लेना है तो हम bank NIFTY प्रेफर करेंगे, क्योंकि यहाँ से देखेंगे कंटिन्यूसली NIFTY ऊपर को जा रहा है और कहीं भी हमें एक पुल बैक देखने को नहीं मिला। तो ऐसा हो सकता है कि हमें एक पुल बैक देखने को मिले, देन आफ्टर फिर NIFTY ऊपर की तरफ ये जो ट्रेंड है वो कंटिन्यू फॉलो करे, तो हो सकता है ये पुल बैक आ जाए। तो इस वजह से हम लॉन्ग के साइड का कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। यहाँ देख सकते हैं यहाँ से हमें एक अग्रेसिव सेलिंग देखने को मिला था और NIFTY बिल्कुल इसी लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो चलिए अब हम bank NIFTY का चार्ट देख लें। अगर हम bank NIFTY की बात करें तो bank NIFTY में आप देखेंगे यहाँ पे कंटिन्यूसली यहाँ पे एक प्राइस एक्शन बना के bank NIFTY ऊपर को आया, ये पुल बैक हुआ नीचे को, then after bank Nifty continuation में आया। तो मैं इस वजह से बोल रहा हूँ कि लॉन्ग करना है तो हम bank NIFTY करेंगे instead of Nifty. But bank Nifty में भी अगर हम लॉन्ग करेंगे तो कहाँ तक के लिए हम टारगेट प्लान कर सकते हैं। तो bank NIFTY मान लीजिए कल फ्लैट खुलता है या फिर इस रेंज में कहीं भी खुलता है यहाँ पे और इसके बाद 41,400 के ऊपर निकलता है, तो फिर हम लॉन्ग कर सकते हैं पचास रुपये के स्टॉप लॉस से वन इस टू टू के लिए प्लान करेंगे। और इसके बाद हम पाँच मिनट के स्विंग पे स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलेंगे। मेक श्योर कि 41,600 के आसपास 550 और 600 के आसपास आके हम अपने लॉन्ग के पोजीशन को ऑफलोड कर देंगे, क्योंकि अगर हम यहाँ पे डेली चार्ट में देखें तो आपको दिखेगा जो ये जो लेवल है 41,550, 600, यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिला। तो ये जो लेवल है ये एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो bank NIFTY यहाँ आने के बाद शायद हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है, इसके बाद सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। तो मेक श्योर जो हम लॉन्ग का ट्रेड लेंगे हम यहाँ आने के बाद सारा पोजीशन ऑफलोड कर देंगे। और दूसरा सिनेरियो ये बनता है कि bank NIFTY अपने को मान लीजिए यहाँ पे कहीं बहुत बड़ा गैप डाउन मिल जाए तो bank NIFTY को हम सेलिंग के लिए प्लान नहीं करेंगे। bank NIFTY में मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो अगर मान लीजिए bank NIFTY में हम यहाँ पे फीबो ड्रॉ करें, अगर हम वेब का एनालिसिस करें, जैसे कि मैं हमेशा वेब को करता हूँ, तो यहाँ पे जो bank Nifty करेक्टिव करेक्टिव पैटर्न में चल रहा है, तो यहाँ आने के बाद एक जो लेग है वो वेब का कंप्लीट हुआ और यहाँ पे ए, बी और ये सी, तो ये ए बना, ये बी बना और ये सी का नेचर बना। तो यहाँ पे bank NIFTY थोड़ा जो यहाँ पे सी कंप्लीट हुआ, इसके बाद तो हम इस सारे मूव को एक ए कंसिडर कर लेंगे, तो मतलब हमें एक बी का मूव मिलेगा। तो बी का मूव जो मिलेगा वो हमें नीचे के साइड का मिलेगा। तो इस वजह से bank NIFTY में अगर हम मान लीजिए यहाँ पे आपका, अब मैं फीबो ड्रॉ करके दिखाता हूँ आपको, तो यहाँ पे मैं अगर फीबो ड्रॉ करूँ तो आपको दिखेगा bank NIFTY बहुत क्रूशियल स्टेज पे है, बहुत क्रूशियल जगह पे यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। तो हम देखेंगे ये 50% का जो लेवल है, ये फ्लैट करेक्शन का एक नेचर है कि 50% का लेवल बहुत बड़ा रेजिस्टेंस का काम करता है। अगर इसके ऊपर bank NIFTY क्लोज करता है, मान लीजिए कि कल का क्लोजिंग इसके ऊपर होता है, तो फिर हमें आने वाले टाइम में 42,000 तक का लेवल देखने को मिल सकता है। अगर bank NIFTY इसके नीचे कहीं क्लोज करता है तो फिर हम वापस से हम bank NIFTY को एक यहाँ पे हम ये कंसिडर कर लेंगे कि यहाँ पे जो बी का फॉर्मेशन है वो हो चुका है और जो bank NIFTY अब नीचे की तरफ का ट्रेंड वो है वो स्टार्ट करेगा। तो मेक श्योर आप इसको बहुत ध्यान से ट्रेड कीजिएगा। अगर bank NIFTY में ट्रेड कीजिएगा तो इनफैक्ट हो सके तो क्वांटिटी को रिड्यूस कर लीजिएगा, 25% क्वांटिटी पे सिर्फ ट्रेड कीजिएगा bank NIFTY में, क्योंकि मैं भी क्वांटिटी रिड्यूस करके 25% कर लूँगा। तो सेलिंग के लिए bank NIFTY हम तभी प्लान करेंगे जब bank NIFTY इधर कहीं इसके नीचे क्लोज देना स्टार्ट करता है। अगर यहाँ पे एक डबल टॉप का आपको फॉर्मेशन भी दिख जाएगा, अगर इसके नीचे एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज करता है डबल टॉप का फॉर्मेशन होने के बाद और देन आफ्टर इसका ब्रेकडाउन होता है तो ही मैं शॉर्ट करना प्रेफर करूँगा। फिर इस यहाँ पे इस कैंडल का मैं ऊपर का स्टॉप लॉस रखूंगा और वन इस टू टू के लिए प्लान करूंगा। फिर bank NIFTY यहाँ इस गैप को फिल करने के लिए आ जाएगा जो 40,800 के आसपास का लेवल है। तो हम bank NIFTY तभी शॉर्ट करेंगे जब हमें ये डबल टॉप का फॉर्मेशन दिखेगा। अगर bank NIFTY ऊपर को निकलता है तो हम लॉन्ग करना प्रेफर करेंगे 400 के ऊपर, पचास रुपये का स्टॉप लॉस वन इस टू के लिए प्लान करेंगे और 25% क्वांटिटी में हम ट्रेड करेंगे कल के लिए। चलिए अब हम STOCKS डिस्कस कर ले। तो पहला स्टॉक जो चार्ट पर अच्छा लग रहा है ओएनजीसी, यहाँ पे एक ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है ओएनजीसी के अंदर। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है और फ्लैट खुलने के बाद अगर 160 के ऊपर निकलता है तो हम इसको इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे हम डेढ़ रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए हम इसको प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक अगर देखें तो नौकरी, यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस जो आया यहाँ से रिवर्सल बना के प्राइस ऊपर को आया और पिछले 5-6 दिन से इस रेंज पे प्राइस होल्ड कर रहा है। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है और इसके बाद 3760 के ऊपर निकलता है तो हम इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे 10 से 15 रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए हम इसको प्लान करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक अगर पीआई इंडस्ट्री देखें तो पीआई इंडस्ट्री में भी एक बाइंग का मोमेंटम यहाँ पे हो सकता है। यहाँ पे एक डबल टॉप का आपको डबल बॉटम का फॉर्मेशन दिखेगा और इसके ऊपर ये नेकलाइन मैं आपको वापस से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे एक सेलिंग आया, ये डबल बॉटम का फॉर्मेशन हुआ और इसके ऊपर ये कंटिन्यूसली इसी रेंज पे ट्रेड कर रहा है। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद या थोड़ा बहुत गैप अप खुले और इसके बाद इस स्विंग को, ये रेड कैंडल का जो हाई है इसको क्रॉस करता है तो हम इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। 10 से 15 रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए प्लान करेंगे। ये कोशिश करेगा इस लेवल को रिटेस्ट करने का क्योंकि यहाँ से शार्प सेलिंग आई है तो यहाँ तक ये आने का कोशिश कर सकता है। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो A B B, A B B का मैंने आपको पहले भी शेयर किया कि यहाँ पे हमें एक अच्छा शॉर्ट देखने को मिल सकता है क्योंकि ये बिल्कुल टॉप के आसपास ट्रेड कर रहा है अकॉर्डिंग टू एलियट वेव। तो कल अगर ये फ्लैट खुलता है और 3270 के नीचे निकलता है तो फिर हम इसको इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम 15 से 20 रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के लिए प्लान करेंगे। अगर इसके नीचे निकलता है तो नेक्स्ट सपोर्ट जो दिख रहा है ये स्विंग का दिख रहा है, यहाँ तक ही आ सकता है। तो फिर हम इजीली अपने स्टॉप लॉस को 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर ट्रेल करते चलेंगे अगर इसके नीचे निकलता है तो। और फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching, good night.